बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों आज हमने physics का एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना है जिसका नाम है time independent Schrodinger wave equation. दोस्तों इससे पहले लेक्चर में हमने पढ़ा था time dependent Schrodinger wave equation. अब सबसे पहले हम थोड़ा सा Schrodinger wave equation का इंट्रोडक्शन जान लेते हैं कि बेसिकली हमारे पास कि Schrodinger wave equation हमारे पास होती क्या है, फिर हम इसकी derivation की तरफ जाएंगे। और दोस्तों यकीन माने आप अगर ये टॉपिक कंप्लीट सुने और समझ के सुने थोड़ा सा, तो आपको मुकम्मल नोट्स भी मिलेंगे और इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल समझ भी आएगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि Schrodinger wave equation हमारे पास क्या होती है। Schrodinger wave equation is the fundamental equation of the quantum mechanics in the same sense as the Newton's second law of motion in classical mechanics. दोस्तों Schrodinger wave equation basically quantum mechanics की एक इक्वेशन है और ये फंडामेंटल इक्वेशन है quantum mechanics की। जैसे कि classical mechanics में Newton second law of motion एक अपनी अलग हैसियत रखता है, वैसे ही quantum mechanics में Schrodinger wave equation एक अलग हैसियत रखती है। अब जैसे न्यूटन सेकंड लॉ हमें basically speed, acceleration, force, mass के बारे में बताता है, वैसे ही हमारे पास ये जो Schrodinger wave equation है ये particle की मोशंस को डिस्क्राइब करती है। अगर न्यूटन सेकंड लॉ में फॉर एग्जांपल हम बता सकते हैं कि अगर हमें किसी चीज की स्पीड का अंदाजा है, किसी गाड़ी अगर एक सड़क पर आ रही है 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से, और वो इस उस जगह का हमें पता है वो इस लाहौर पहुंच गई है 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से लाहौर से चली है, और तो हम बता सकते हैं कि अगले एक घंटे में या दो घंटे में वो गाड़ी किस जगह पर होगी। ये बेसिकली हमें न्यूटन सेकंड लॉ बताता है। अब वैसे ही सेम Schrodinger wave equation हमें particle के motion, small particle, small particle means electrons की अगर हम यहाँ पे बात करें कि इलेक्ट्रॉन्स की जो मोशन होती है उसके बारे में बताता है, उसको डिस्क्राइब करता है। इट इज, दूसरा पॉइंट देखें, it is the differential equation for the de Broglie waves associated with moving particle and describe the motion of the particle. Basically ये जो Schrodinger wave equation है ये डिफरेंशियल इक्वेशन है डी ब्रोगले वेवलेंथ का, ठीक है, डी ब्रोगले वेवलेंथ की डिफरेंशियल इक्वेशन है और ये particle की मोशन को डिस्क्राइब करती है। अब डी ब्रोगले वेवलेंथ या डी ब्रोगले हाइपोथेसिस क्या होता है वो हम अगली स्लाइड में देखेंगे।
हम सपोज करते हैं कि एक हमने पार्टिकल लिया है, consider a particle of mass m, जिसका मैस हमारे पास क्या है, एम है, moving in a positive direction of x axis with velocity v। हम सपोज करते हैं कि एक पार्टिकल हमने लिया है जिसका मैस m है और वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, पॉजिटिव डायरेक्शन एक्स एक्सिस में मूव कर रहा है और उसकी कुछ वेलोसिटी है उसके पास जो कि v है। अब ये हमारे पास पार्टिकल है जिसका मैस m है और ये वेलोसिटी v के साथ मूव कर रहा है और जब वो मूव करता है तो वो वेव बनाता है। तो क्या बनाता है? Wave. According to the de Broglie hypothesis, de Broglie hypothesis हमें यही बताता है कि every moving particle has wave associated with it, कि हर मूविंग पार्टिकल जो मूव कर रहा है, जो कुछ उसके पास वेलोसिटी भी है, वो वेव बनाएगा, ठीक है। और इस वेव को हम कहेंगे मैटर वेव कहेंगे। उस वेव को हम क्या कहेंगे? मैटर वेव कहेंगे, ठीक है। अब हम इसकी derivation की तरफ आते हैं। आपने थ्योरी इसकी थोड़ी सी समझी होगी। अब देखें हमारे पास सबसे पहले हमने एक फंक्शन लिया है, ठीक है, एक हमारे सबसे पहले हमने एक wave function लिया है जो कि डिपेंड करता है पोजीशन पे और टाइम पे। एक्स यहाँ पे क्या है? पोजीशन है, और टी हमारे पास क्या है? टाइम है, ठीक है। Which is equal to A E की power iota into omega t minus k t. ये हमारे पास wave function है। अगर आपने हमारा wave function वाला, wave equation वाला टॉप लेक्चर नहीं सुना तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, उसको भी जरूर सुने। इस टॉपिक को अच्छे तरीके से समझने के लिए वो समझना जरूरी है। अगर आपने वो नहीं, आपके पास टाइम इतना नहीं है, तो आपने ये इक्वेशन जुबानी याद रखनी है, ठीक है। इसी तरह हमने लास्ट लेक्चर में time dependent Schrödinger wave equation में हमने पढ़ा था कि अयोटा की वैल्यू, हाँ, हमारे पास अयोटा की वैल्यू हमने निकाली, सॉरी ओमेगा की वैल्यू निकाली थी, और इसी तरह के की वैल्यू भी निकाली थी। तो जब ये वैल्यूज पुट करेंगे, ठीक है, जब ये वैल्यू पुट करेंगे, ओमेगा की जो वैल्यू आएगी वो आएगी P x divided by h cut, और के की जो वैल्यू आएगी वो आएगी E divided by h cut. अब एच कट दोनों में आएगा तो एच कट हम कॉमन ले लेंगे डिवाइडेड में, तो ए ई की power iota divided by h cut into P x minus E T, ये हमारे पास एक इक्वेशन बन जाएगी। अ, ये आ, आपने फर्स्ट ये इसको हम नाम देते हैं इक्वेशन नंबर वन का, इसको आपने जुबानी याद रखना है, ये हम आगे यूज करेंगे। अब लास्ट लेक्चर में जैसे कि मैंने बताया कि हमने पढ़ा था Schrödinger time dependent wave equation, उसमें जो हमारे पास फाइनल इक्वेशन आई थी Schrödinger time dependent wave equation, वो कुछ इस तरीके से आई थी, iota h cut delta psi, इसे करली भी पढ़ते हैं डेल्टा भी पढ़ते हैं, curly psi by curly t is equal to minus h cut का square divided by two m curly square psi divided by curly x square plus v into psi. ये हमारे पास ही टाइम डिपेंडेंट wave equation. अगर आपको ये आप जबानी याद नहीं रख सकते, आपने कंसेप्ट लेना है इसका, तो हमारा पिछला लेक्चर जरूर सुनिएगा Schrodinger time dependent wave equation का, वरना आप इसे अगर रट्टा लगा सकते हैं, जुबानी याद कर सकते हैं, तो इसको जुबानी भी आप याद कर सकते हैं। अब ये हमारा, इसको हमने नाम दे दिया है इक्वेशन नंबर टू का। अब हमारे पास क्या है, हमने क्या किया है, इक्वेशन नंबर वन को डिफरेंशिएट कर दिया है with respect to the t। अब इक्वेशन वन हमारे पास क्या थी, ये हमारे पास थी equation number one, psi is equal to A e की power iota divided by h cut into p x minus E t. इसको हमने डिफरेंशिएट कर दिया है with respect to the t भी करना है और with respect to the x करना है। क्यों करना है, क्योंकि यहाँ पर देखें इसका डिफरेंशिएट है विद रिस्पेक्ट टू टी इस इक्वेशन में, और यहाँ पर देखें डबल डेरिवेटिव है इसका विद रिस्पेक्ट टू एस है, तो एक्स है। इसका मतलब है हमने इसको टी के लिहाज से भी डिफरेंशिएट करना है और एक्स के लिहाज से भी डिफरेंशिएट करना है। बारी बारी करेंगे। सबसे पहले देखें हम डिफरेंशिएट करते हैं इक्वेशन वन को with respect to the t। अब देखें दोस्तों, जब ई की पावर का डिफरेंशियल लेते हैं, मैं थोड़ा सा मैथमेटिक्स की तरफ आ रहा हूँ, जब ई की पावर का डिफरेंशिएट हम लेते हैं, ई की पावर जैसे ए एक्स है फॉर एग्जांपल, तो इसका जो डेरिवेटिव आता है वो हमारे पास क्या आता है, ई की पावर ए एक्स ही आ जाता है सेम। आगे हमारे पास पावर का डेरिवेटिव साथ लगाना होता है, ए एक्स का जो डेरिवेटिव है वो जस्ट ए ही आएगा, एक्स का वन आ जाएगा, तो हम इसको ए को नेक्स्ट आगे डेरिवेटिव लिखेंगे। तो वैसे ही सेम हमने क्वेश्चन नंबर वन का डिफरेंशिएट किया है with respect to the t, तो curly psi by curly t हमारे पास क्या आ जाएगा, ए ई की पावर सेम आ जाएगा, ई की पावर जो सेम थी वहां पर हमारे पास सेम की सेम आ जाएगी, iota divided by h cut into p x minus E t dot. आगे देखें पावर का डेरिवेटिव आएगा, पावर का iota divided by h cut तो कांस्टेंट है, ये वैसे ही आ जाएगा, सेम का सेम आ जाएगा। अब पी एक्स, अब एक्स के लिहाज से हम इसको डिफरेंशिएट नहीं कर रहे, हम इसको डिफरेंशिएट कर रहे हैं टी के लिहाज से। तो यहाँ पर जो पी एक्स है यानी कि ये जीरो हो जाएगा इसका डिफरेंशिएट, ठीक है, इसका डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा, जबकि माइनस ई टी का डेरिवेटिव माइनस ई आ जाएगा, क्योंकि टी के लिहाज से टी का डेरिवेटिव तो वन आएगा, तो माइनस ई साथ वैसे का वैसे ही आ जाएगा। अब इस इक्वेशन में अगर आप देखें, हमने इसको रीअरेंज किया है थोड़ा सा, रीअरेंज कैसे किया है, curly psi by curly t, ये सेम टू सेम वैसे ही आ जाएगा, जबकि ये वाली जो टर्म है यहां से लेकर ये वाली जो टर्म है ये हमारे पास साई के बराबर है, ये हमारे पास किसके बराबर है, साई के बराबर है। इक्वेशन नंबर वन की तरफ हम वापस जाते हैं। इक्वेशन नंबर वन हमारे पास क्या थी, ए ई की power iota divided by h cut into p x minus E t, तो सेम टू सेम ये किसके बराबर थी, साई के बराबर थी। तो सेम टू सेम हमारे पास ये वाला फंक्शन है, ठीक है, तो इसकी जगह पे हम साई भी लिख सकते हैं, इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, साई, और ये माइनस का साइन पहले आ गया, iota E divided by h cut.
नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया है, आयोटा के साथ इसको मल्टीप्लाई भी कर दिया है और डिवाइड भी कर दिया है। आयोटा के साथ मल्टीप्लाई भी किया है और डिवाइड भी किया है। तो हमारे पास आयोटा को आयोटा के साथ मल्टीप्लाई करने के जवाब क्या आएगा, आयोटा स्क्वायर, और ये आयोटा एच कट वैसे ही आ जाएगा ई इंटू साई। अब हम जानते हैं आयोटा स्क्वायर किसके बराबर होता है, माइनस वन के बराबर होता है। तो माइनस वन को जब हम इधर पुट करेंगे आयोटा स्क्वायर की जगह पे, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये प्लस वन को हम लिखने की जरूरत नहीं है, ई साई वैसे का वैसे ही आ जाएगा। आयोटा एच कट इधर मल्टीप्लाई, इधर डिवाइड हो रहे थे, इधर जाके क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई। तो हमारे पास ई साई की जो वैल्यू है वो क्या आ जाएगी, iota h cut curly psi by curly t which is equal to E psi. इसको हम नाम देते हैं इक्वेशन नंबर थ्री का। ठीक है दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप करना है, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट स्टेप में हम देखते हैं, अब वो कहता है let potential energy V of the particles depend only on the position. वो कहता है कि जो हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी है वो डिपेंड करती है ओनली पोजीशन पे, ना does not depend on the time T. T पे डिपेंड नहीं करती। क्यों नहीं करती? क्योंकि ये जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं ये हमारे पास है time-independent Schrödinger wave equation, और टाइम इंडिपेंडेंट से मुराद है कि टाइम पे डिपेंड नहीं कर रही और सिर्फ पोजीशन पे डिपेंड कर रही है। तो इन दिस केस हमारे पास जो wave function होगा हम उसको कैसे लिख सकते हैं, psi x into T, x position है और टी हमारे पास टाइम है, तो देखें which is equal to the phi into x. हम दो फंक्शन में इसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है, दो फंक्शन में इसको अलग अलग डिवाइड कर देंगे। ये पोजीशन का फंक्शन आ जाएगा और ये हमारे पास क्या आ जाएगा, टाइम का फंक्शन आ जाएगा। तो साई इंटू एक्स पोजीशन का और you into टी ये टाइम का फंक्शन आ जाएगा। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं psi is equal to phi u. ये हमारे पास क्या आ गई, इक्वेशन नंबर फोर आ गई। हमने क्या किया है, differentiate equation four with respect to the x. अब इक्वेशन फोर को हमने with respect to the x के साथ क्या कर दिया है, डिफरेंशिएट कर दिया है। जब हम डिफरेंशिएट करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, curly psi by curly x which is equal to, अब यू हमारे पास यू के लिहाज से हम डिफरेंशिएट नहीं कर रहे, तो यू हमारे पास क्या है, कांस्टेंट है, वैसे का वैसे ही आ जाएगा। ये, ये क्या आ जाएगा हमारे पास, curly phi by curly x आ जाएगा। हमने क्या किया, इसको अगेन डिफरेंशिएट कर दिया, क्योंकि हमें curly phi curly psi by curly x का डबल डेरिवेटिव चाहिए, तो हम इसको अगेन डिफरेंशिएट कर देंगे तो यू फिर कांस्टेंट है वैसे ही आ जाएगा। ये तो इसका भी डबल डेरिवेटिव हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, curly square phi divided by curly x square. इसको हम नाम देते हैं इक्वेशन नंबर फाइव का। ठीक है, अब देखते हैं। अब दोस्तों हमारे पास ये कुछ इक्वेशंस आ गई, ये वही इक्वेशन जो हमने पहले लिखी हुई है। ये इक्वेशन नंबर वन थी हमारे पास, ये हमने इक्वेशन नंबर टू लिखी थी, ये इक्वेशन नंबर थ्री हमने वैल्यू मालूम की है, ये भी हमने इक्वेशन नंबर फोर भी फाइंड की है, और इक्वेशन नंबर फाइव अभी हमने फाइंड की है।
अब देखें हमारे पास यहाँ पे एक्स स्क्वायर आएगा टी स्क्वायर की जगह पे, ये थोड़ी सी मिस्टेक है, आप इसको ठीक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्या आएगा, एक्स स्क्वायर, तो curly square psi by curly x square u into curly square phi by curly x square, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर फाइव है। हमने क्या किया है, put equation three four and five into equation two. ये तीन चार पांच जो इक्वेशन है ये हमने इक्वेशन नंबर टू में पुट कर दी है। पुट करने के बाद हमारे पास क्या जवाब आएगा, यहाँ पर देखें, iota h cut curly psi by curly t, ये देखें ये किसके बराबर है, ई साई के, तो इसकी जगह पे क्या आ जाएगा, ई साई आ जाएगा, minus h cut square divided by two m वैसे का वैसे ही आ जाएगा। ये इसके ही अभी हमने वैल्यू मालूम की है, curly square phi by curly x square, तो इसकी जगह पे क्या आ जाएगा, u into curly square phi by curly x square आ जाएगा। अभी हमने लास्ट स्लाइड में हमने ये वैल्यू मालूम की है, प्लस we और साई की जगह पे हमारे पास क्या आ जाएगा, साई देखें किसके बराबर है, फाई इंटू यू के बराबर आ जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट टाइम में हमने क्या करना है, ये जो साई आ रहा है इसकी जगह पे भी वैल्यू पुट करनी है जो कि हमारे पास थी फाई इंटू यू थी। नेक्स्ट टाइम में हम वैल्यू पुट करते हैं, ठीक है, तो इसकी जगह पे भी क्या आ गया, E into phi into u minus h cut square by two m वैसे का वैसे ही u curly square phi by curly x square plus v phi u आ जाएगा हमारे पास। ठीक है, अब हमने क्या किया है, यू को खत्म करना है, तो हम क्या करते हैं, यू को दोनों तरफ क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। जब डिवाइड करते हैं तो यू दोनों तरफ से क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो हमारे पास क्या इक्वेशन आ जाएगी, E phi which is equal to minus h cut square by two m phi square curly square phi by curly x square plus v phi आ जाएगा हमारे पास। अब हमारे पास ये इक्वेशन आ गई है, ठीक है। अब हमने क्या किया, ये माइनस का साइन है, ये माइनस का साइन है, इधर जब ले आएंगे तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। सिर्फ री अरेंज किया है हमने, तो ये माइन ये अब प्लस हो जाएगा, plus h cut square by two m, बाकी सारा वैसे ही का वैसे ही आ जाएगा। ये पहले ही प्लस है, तो ये प्लस का वी फाई है, तो ये इधर आके क्या हो जाएगा, minus v phi which is equal to the zero आ जाएगा। ठीक है, अब यहां पर देखें नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया है, h cut square by two m, ये वाली इक्वेशन तो वैसे का वैसे ही आ गई। अब इन दोनों में से देखें फाई कॉमन आ सकता है, इन दोनों में से क्या आ सकता है, फाई कॉमन आ सकता है, तो E minus v into phi which is equal to the zero. दोस्तों ये हमारे पास है Schrodinger time independent wave equation in one dimension. ये हमारे पास क्या है, Schrodinger time independent wave equation in one dimension. ठीक है, अगर आपने थ्री डायमेंशन में फाइंड करना है तो हमारे पास क्या आ जाएगा, देखें फर्स्ट लास्ट में देखें यहाँ पर हमारे पास क्या था, curly square phi by curly x square, सिर्फ एक्स से एक्सिस था। अब यहाँ पे वाई भी आ जाएगा, प्लस वाई प्लस जी भी आ जाएगा। तो हमारे पास देखें ये कुछ इस तरह के इन थ्री डायमेंशन में कुछ ऐसे आ जाएगा, h cut square by two m bracket ये हमारे पास है curly square phi by curly x square plus curly square phi divided by curly y square plus curly square phi by curly z square, और ये बाकी सारा वैसे का वैसे ही आ जाएगा। अब फाई देखें सब में कॉमन है तो फाई कॉमन आ जाएगा, तो ये बाकी भी वैसे का वैसे ही आ जाएगा। अब देखें, अब ये वाला जो फंक्शन है, ये जो हमारे पास डेल ऑपरेटर होता है, ये हमारे पास क्या होता है, डेल स्क्वायर का ऑपरेटर होता है। तो इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, del square phi plus E minus V phi is equal to the zero. दोस्तों ये हमारे पास है, this is called time independent Schrodinger wave equation in three dimensional. पीछे जो हमने मालूम की थी वो हमारे पास क्या थी, वन डायमेंशन, और यहाँ पे जो हमने मालूम कर रहे हैं वो हमारे पास क्या है, इन थ्री डायमेंशनल हम मालूम कर रहे हैं। ठीक है, तो अब हमारे पास क्या है दोस्तों, ये आज का जो हमारा टॉपिक था डेरिवेटिव थी, सिंपल डेरिवेटिव है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो आपको समझ में ना आए। तो उम्मीद करता हूँ आप हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। कमेंट ज़रूर किया करें, वीडियो को लाइक भी किया करें और पूरी वीडियो देखा करें ताकि आपको प्रॉपर टॉपिक समझ आया करे। अल्लाह हाफिज़।